जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। बात करेंगे बौद्धकालीन शिक्षा के आदर्श, उद्देश्य और विशेषताओं के बारे में। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, चाहे वह b.Ed फर्स्ट ईयर की बात करें चाहे b.Ed सेकेंड ईयर की। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के दोस्तों। तो देखिए, सबसे आसान और सबको ये, ये बात पता है कि गौतम बुद्ध को बौद्ध धर्म का संस्थापक माना जाता है। उन्हीं को माना जाता है कि उन्हीं के द्वारा बौद्धकालीन शिक्षा का जन्म हुआ। तो यहाँ से देखिए, आज से लगभग 2500 वर्ष पूर्व गौतम बुद्ध, ये जो है ये उनका वर्ष काल है, पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व उनका जन्म स्थान माना, जन्म काल माना जाता है और चार सौ तिरासी ईसा पूर्व उनकी मृत्यु मानी जाती है। तो बौद्ध धर्म के संस्थापक कौन थे? गौतम बुद्ध थे। तो आज से लगभग पच्चीस सौ वर्ष गौतम बुद्ध ने बौद्ध धर्म की स्थापना की थी। ठीक है, बौद्ध काल शिक्षा में मनुष्य के सर्वांगीण विकास का साधन थी और इसका उद्देश्य मात्र पुस्तकीय ज्ञान प्राप्त करना नहीं था, अपितु मनुष्य के स्वास्थ्य का विकास भी करना था। बौद्ध युग में शिक्षा व्यक्ति के शारीरिक, मानसिक, बौद्धिक तथा आध्यात्मिक उत्थान का सर्वप्रमुख माध्यम थी। कहने का क्या मतलब है, थोड़ा समझिए ये चीज़ों को कि बौद्ध धर्म के संस्थापक गौतम बुद्ध को माना जाता है। बौद्ध धर्म की स्थापना पच्चीस सौ वर्ष पूर्व माना जाता है और बौद्धकालीन शिक्षा मनुष्य के सर्वांगीण विकास, मतलब आपके कौशल का विकास, आपके व्यक्तित्व का विकास, आपके मानसिक मानसिकता का विकास, सर्वांगीण विकास का एक साधन थी। और इसका उद्देश्य मात्र पुस्तकीय ज्ञान प्राप्त करना नहीं था, मनुष्य के स्वास्थ्य का भी विकास करना था। बौद्ध युग में क्या हुआ दोस्तों? बौद्ध युग में व्यक्ति के शारीरिक, मानसिक, बौद्धिक तथा आध्यात्मिक उत्थान, मतलब आपकी आत्मा के उत्थान का सर्वप्रमुख माध्यम बनी बौद्ध शिक्षा। ठीक है, थोड़ा सा और देखिए दोस्तों, यह एक आदर्श शिक्षा है। बौद्धकालीन शिक्षा को एक आदर्श शिक्षा माना जाता है। यह एक आदर्श शिक्षा प्रणाली थी। इसमें अनुशासन पर अधिक बल दिया गया। शिक्षक स्वयं भी अनुशासित रहते थे तथा बच्चों को अनुशासन की शिक्षा देते थे। तो मैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये वीडियो बना रहा हूँ कि अगर एग्जाम्स में बौद्धकालीन शिक्षा आता है तो आपको कैसे लिखना है। थोड़ा सा ऐसे आप उसकी भूमिका लिख देंगे बौद्धकालीन शिक्षा के बारे में। और इंग्लिश मीडियम वाले नाराज़ ना हो, आपके लिए भी है। यहाँ पे सेम चीज़ को इंग्लिश में ट्रांसलेट कर दिया गया है। About two thousand five hundred year ago from today Gautam Buddha, ये ईयर दिया गया है, establish the Buddhism. In the Buddhism period education was the practice of all round development of a man. It purpose was not only acquire the bookish knowledge but also to develop human health. In the Buddhist era क्या हुआ था भाई, बौद्धकालीन में क्या हुआ था? Education was the most important means of physical, mental, intellectual and spiritual upliftment of a person. Upliftment नहीं, यहाँ पे डेवलपमेंट लिख दीजिएगा, ठीक है। तो physical, mental, intellectual and spiritual development of a person ये माना गया था। एक लाइन और देख लेते हैं। It was an ideal education system in which more emphasis was laid on, सबसे ज़्यादा किस पे बल दिया गया था? डिसिप्लिन पे। The teacher themselves were also discipline and use to teach discipline to the children.
शिक्षक स्वयं अनुशासित रहते थे और बच्चों को भी अनुशासन सिखाते थे। अब आइए इसके मुख्यतः आदर्श देखते हैं, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट दोस्तों। बौद्धकालीन शिक्षा के प्रमुख आदर्श क्या थे, उनके आइडियल क्या थे? What was the ideal of Buddhist education? तो there are four simple था, वो क्या था भाई? सरल जीवन जीना, शुद्ध और सरल जीवन जीना, समाज की सेवा करना, विश्व कल्याण और स्वतंत्रता एवं समानता। इंग्लिश में बात करें, simple life, social service, world welfare, liberty and equality. तो ये चार मुख्य उद-, आदर्श से आइडियल थे जिन पे बौद्ध शिक्षा विराजमान थी, जिस पे बौद्ध शिक्षा ने काम किया, ये उनके आदर्श होते थे। तो देखिए इसमें कुछ एक्सप्लेन करने वाली बात तो नहीं है। सरल जीवन में आप स्वयं लिख सकते हैं, समाज सेवा, विश्व कल्याण, स्वतंत्रता, समानता आप लिख सकते हैं, मगर फिर भी मैं छोटी सी एक हेडिंग दे दूँ ताकि आपको परेशान ना होना पड़े। तो सरल जीवन के बारे में आप अपने मन से लिखिए, लेकिन थोड़ा सा ये लिख सकते हैं कि जीवन और शिक्षा में घनिष्ठ संबंध है था तथा जीवन के आदर्श शिक्षा में ही अपनाए गए थे, इसलिए विद्यार्थी को सरल, शुद्ध, पवित्र व सात्विक जीवन व्यतीत करना पड़ता था। ये क्या था भाई? आदर्श था बौद्धिक कालीन शिक्षा की। इंग्लिश में भी वही चीज़ें लिखी गई हैं। There was a close relations between life and education and the ideals of life were also adopt in education. Therefore the student had to lead a simple, pure, precious and sattvic life, spiritual life. ठीक है दोस्तों, समाज सेवा के बारे में भी आप स्वयं लिख सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा यहाँ देख लीजिए कि समाज सेवा बौद्ध शिक्षा का दूसरा आदर्श था। उपसंपदा संस्कार संपन्न, उपसंपदा क्या है इस पर क्या बात करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा। उपसंपदा संस्कार संपन्न होने पर विद्यार्थी भिक्षु भिक्षु बन जाता था और वह बौद्ध धर्म एवं मठ की सेवा करता था। भिक्षु का कार्य समाज में भ्रमण करना और धर्म के सिद्धांतों से जन जन साधारण को शिक्षित दीक्षित शिक्षित दीक्षित करना था। क्या था भाई? भिक्षु बन के वो जन साधारण समाज सेवा करता था, सबको शिक्षा देता था। सेम चीज़ को इंग्लिश में लिखा गया है। Social service was the second ideal of the Buddhist education. After the creation of Upasampada, Upasampada rites, the student became a monk and served Buddhism and the monastery. मठों और बुद्ध, बुद्ध की क्या करता था? सेवा करता था। The function of the monk was to travel in the society, क्षेत्र में भ्रमण करना और लोगों के अंदर शिक्षा दीक्षा का प्रचार करना था। ठीक है, देखिए सबको एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है। विश्व कल्याण में भी आप स्वयं लिख सकते हैं कि विश्व कल्याण बौद्ध धर्म का तीसरा आदर्श था। धर्म का प्रचार करने वाले भारत से बाहर भी गए और संपूर्ण जीवन एवं मनुष्य को जीवन के सत्यों का ज्ञान देते रहे, जिससे संपूर्ण विश्व के लोगों का कल्याण हो सके। तो ये था विश्व। तो देखिए मेन यहाँ पे आइए, मेन यहाँ पे क्या है दोस्तों, मेन आपका जो चार पॉइंट्स था आपको वहाँ रहना है। चार पॉइंट्स के अंदर क्या है? सरल जीवन, समाज सेवा, विश्व कल्याण और स्वतंत्रता और समानता का क्या मतलब है, यही समझ जाइए। स्वतंत्रता और समानता का मतलब ये है कि हर एक वर्ग, हर एक क्लास, चाहे वो, चाहे वो गरीब हो, अमीर हो, स्त्री हो, पुरुष हो, सबको एक समान, एक स्वतंत्रता शिक्षा देने की बात कही गई थी बौद्धकालीन शिक्षा में। तो ये इनके प्रमुख आदर्श थे जिन पर ये कार्य करते थे। अब मेन क्या होता है दोस्तों, मेन और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि इसके उद्देश्य क्या थे, इनका पर्पस क्या था, एम क्या था, ऑब्जेक्टिव्स क्या था, क्यों बौद्ध शिक्षा दी गई, इसके बारे में जानना बहुत ज़रूरी है और बहुत ही ज़्यादा रिपीटेड क्वेश्चन है। तो देखिए मैं आपको पॉइंट्स बताता हूँ। चरित्र का निर्माण करना, बौद्धिक शिक्षा का प्रमुख उद्देश्य था कि चरित्र का निर्माण करना, एक अच्छा व्यक्तित्व बनाना, एक अच्छा इंसान बनाना, एक अच्छा विद्यार्थी बनाना प्रमुख उनका उद्देश्य था। तो कैरेक्टर बिल्डिंग क्या था भाई, पहला उनका, अ, मेन aims था। व्यक्तित्व का सर्वांगीण विकास, all round development of personality, इस पर भी बात हो चुकी है। नागरिक तथा सामाजिक कर्तव्यों का ज्ञान, एक व्यक्ति का क्या कर्तव्य है समाज के प्रति और नागरिकों के प्रति, समाजवासियों के प्रति क्या कर्तव्य है, ये मुख्य उद्देश्य थे बौद्धिक शिक्षा के। सामाजिक सुख तथा कौशल में वृद्धि, आपके स्किल्स डेवलपमेंट, देखिए increase in the social happiness in, in and skills, सामाजिक हैप्पीनेस, you know सामाजिक सुख और कौशल में वृद्धि भी क्या था, aims था बौद्धिक, अ, एजुकेशंस की। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, संस्कृति, संस्कृति का संरक्षण तथा प्रसार। जो भी आपकी संस्कृति थी बौद्ध धर्म की, उसका संरक्षण करना, उसका बचाव करना और उसका प्रसार करना बौद्ध धर्म की शिक्षा का उद्देश्य था। द प्रिवेंशन एंड, अ, डिसमिनेशंस, क्या है, dissemination, dissemination of a culture, आपकी संस्कृति का संरक्षण करना, उनका प्रसार करना बौद्ध धर्म का एक प्रमुख उद्देश्य था। निष्ठा तथा धार्मिक का संचार करना, to communicate, uh, the loyalty and the, uh, righteous, समानता का विचार करना। नेक्स्ट है दोस्तों बौद्ध धर्म का प्रचार करना, प्रोपगेशन ऑफ द बुद्धिज्म. तो ये मुख्य उद्देश्य है। इसके अलावा भी बहुत सारे उद्देश्य थे दोस्तों, ठीक है। इसके अलावा भी उद्देश्य थे जैसे कि अज्ञानता को दूर करना और, अ, बौद्ध, बौद्ध धर्म की प्रचार करना, तो हमने ऑलरेडी मेंशन किया है। लेकिन ये प्रमुख जो उद्देश्य हैं मैं आपके सामने रखता हूँ। अभी देखिए जब लॉन्ग में आएगा ना तो हर एक पॉइंट को एक्सप्लेन करना पड़ेगा। पॉइंट ऐसे हैं कि आप स्वयं भी इसे एक्सप्लेन कर सकते हैं, इसलिए मैं बहुत ज़्यादा एलोबरेट नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं दोस्तों, नेक्स्ट आइए आप बात करते हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट इसमें क्या पढ़ना है, इनकी विशेषताएं पढ़ना है। और इनकी विशेषताओं में दो शब्द ऐसे हैं जिसके बारे में आपको ज्ञान होना बहुत जरूरी है। वो कौन सा है भाई, पवज्जा संस्क-, अ, संस्कार, जिसको प्रवज्जा संस्कार भी कहते हैं, और एक संस्कार है दोस्तों जिसको हम कहते हैं उपसंपदा, उपसंपदा संस्कार। ये सौ गलती से आ गया, उपसंपदा संस्कार। ये दो संस्कार बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं कि यह प्रवज्य संस्कार होता क्या है। देखिए वास्तव में यह एक बौद्धिकालीन शिक्षा की विशेषता थी। वो विशेषता ये थी कि बौद्धिकालीन शिक्षा का आरंभ विकास प्रवज्य संस्कार से होता था। इसमें क्या है भाई, यह संस्कार 8 वर्ष की जन्मतांत्रिक भावना व्यापक शिक्षा आयु में होता था। अब इसमें होता क्या था, वास्तव में प्रवज्य का अर्थ होता है बाहर जाना। उस समय बच्चों, बच्चे शिक्षा हेतु परिवार छोड़कर मठों अथवा विहारों में जाते थे। प्रवेश के समय होने वाले संस्कार को पबज्जा संस्कार कहते हैं। मतलब 8 वर्ष की उम्र में आपको घर त्याग देना है, परिवार त्याग देना है, आपको मठ और विहार में जाके आसन ले लेना है, वहाँ जाके रहना है। इसी प्रक्रिया को, इसी संस्कार को प्रवज्जा संस्कार कहते हैं और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। बौद्धकालीन शिक्षा की ये सबसे बड़ी विशेषता थी। इसमें छात्र अपने सिर के बाल मुड़वाते थे और पीले वस्त्र धारण करते थे और मठ के भिक्षुओं के चरण में अपना माथा टेकते थे और फिर पलथी मार बैठ जाते थे।
इसके बाद वह तीन बार यह उच्चारण करते थे, संस्कृत का ये श्लोक उच्चारण करते थे। कौन सा? बुद्धम शरणम गच्छामि, बुद्ध के शरण में वो आ गए, और धम्म शरणम गच्छामि, धाम के शरण में आ गए, संघ शरणम गच्छामि और संघ के शरण में आ गए। वो ये उच्चारण करते थे और इसी संस्कार को प्रवज्ञा संस्कार कहा जाता था। एक बार फिर से समझ लीजिए, प्रवज्ञा का अर्थ क्या होता है? बाहर जाना, अर्थात आठ वर्ष की आयु में विद्यार्थी अपने घर परिवार का त्याग कर बिहार और मठों में आ जाते थे। इसी संस्कार को क्या कहते हैं? प्रवज्ञा संस्कार। और वहाँ पे आके जो भी बौद्ध धर्म की वेशभूषा थी उसे अपनाकर इन दो इस श्लोकों का उच्चारण करते थे और इसके बाद वो दस बिंदुओं पे शपथ लेते थे। दोस्तों, इस उच्चारण के बाद दस नियमों का पालन करते थे। एक बार प्रवज्ञा संस्कार अपनाने के बाद आपको इन दस नियमों का पालन करना होता था। वो पहला क्या था भाई? जीव हत्या नहीं करेंगे। जो भी प्रवज्ञा संस्कार में अपना घर त्याग करके मठों में आता था उस विद्यार्थी के ऊपर ये कंपलसरी था कि वह जीव हत्या नहीं करेगा, मांस मछली से बचेगा। तो पहला जीव हत्या नहीं करना था। अशुद्ध आचरण नहीं करना, आपको अपने आचरण का शुद्ध रखना है। असत्य भाषा नहीं बोलना है। वर्जित समय भोजन नहीं करना है, जिस समय भोजन करना मना है उस समय आपको भोजन नहीं करना है। मादक वस्तुएं, नशीली पदार्थों का प्रयोग नहीं करना है, न करना, पर निंदा न करना, पर निंदा ना करना, ठीक है, दूसरों की बुराई नहीं करना है। और श्रृंगार की वस्तुओं का प्रयोग नहीं करना, सजना संवरना नहीं था बच्चों को, नृत्य एवं संगीत इत्यादि से दूर रहना, और बिना किसी दूसरे की वस्तु को, बिना किसी दूसरे की वस्तु को ग्रहण ना करना, मतलब बिना किसी दूसरे के आदेश की वह दूसरे की वस्तु को बिना दिए, सॉरी, बिना दिए किसी दूसरे की वस्तु को ग्रहण नहीं करना है। और कीमती सामान जैसे सोना, चांदी, हीरा, कीमती सामान को दान में नहीं लेना है। तो ये दस नियमों को पालन करना पड़ता था हर एक बौद्ध विद्यार्थी को प्रवज्ञा संस्कार के बाद। ठीक है, क्या क्या भाई? जीव हत्या नहीं करना। अच्छा, इंग्लिश में भी देख लेते हैं दोस्तों, इंग्लिश में इसको क्या कहा गया? इंग्लिश में देखिए, do not kill living beings, don't behave impure, do not make false speech, do not eat food during the prohibited time. जब मना किया गया उस समय नहीं, निषेधात्मक समय पे आप लोगों को भोजन नहीं करना है। Do not use intoxicant but don't use criticise, मतलब आपको ऐसे क्रिटिसाइज नहीं करना है, दूसरों की आलोचना नहीं करना है। Do not use decorative items, आपको सजने धवरने वाली चीज़ें नहीं यूज़ करना है। Stay away from the dance and the music, आपको संगीत और ये सब चीज़ से दूर रहना है। Do not accept someone else things without giving it, जब तक कोई चीज़ें देना आपको एक्सेप्ट नहीं करना है। और वैल्यूएबल्स जैसे गोल्ड, सिल्वर, डायमंड को एज ए चैरिटी आपको एक्सेप्ट नहीं करना है। तो इन दस नियमों को आपको क्या करना था, ग्रहण करना था, और इसी को प्रवज्ञा संस्कार कहते हैं। अब आइए दूसरा पॉइंट देख लेते हैं, दूसरी विशेषता देख लेते हैं, खत्म करते हैं इस वीडियो को। वो है उपसंपदा संस्कार। उपसंपदा संस्कार क्या थी? अब देखिए, आप आठ साल से पहले आप घर से छोड़ के, घर का त्याग करके आप मठ में आ गए। अब आता है बारह से बीस साल, ध्यान रखिए बारह से बीस साल के अंदर शुरुआत बारह से हो जाती है। बारह साल में आपको क्या करना पड़ता है, उप संपदा संस्कार को पा, पालन करना पड़ता है। इसमें क्या होता है, जो नए शिष्य होते हैं वो बारह वर्ष की शिक्षा प्राप्त करने के पश्चात, बारह वर्ष की शिक्षा प्राप्त करने के पश्चात क्या करते हैं, छात्र के लिए मठ छोड़ना अनिवार्य था। मतलब पहले आपने घर छोड़ा, अभी आपको मठ छोड़ना है। मठ छोड़ने के बाद क्या आना है, पूर्ण सन्यासी की स्थिति प्राप्त करना है और उसके बाद बौद्ध संघ का अस्थायी सदस्य बनने के लिए उपसंपदा संस्कार का संपादन अनिवार्य होता है। यह संस्कार कम से कम दस शिष्य की उपस्थिति में होता था, दसों के आचार्य भी शामिल होते थे। मतलब एक साथ दस बच्चों को उपसंपदा संस्कार के रूप में होना आ, को उपसंपदा संस्कार दिया जाता था। इसमें होता क्या था कि बारह वर्ष की शिक्षा प्राप्त करने के बाद आपको मठ भी छोड़ देना है, आपको सन्यासी जीवन व्यतीत करना है, पेड़ों के नीचे वास करना है, भिक्षा मांग के खाना है। तो ये उपसंपदा संस्कार हो गया भाई, ठीक है। तो देखिए प्रव्रज्या संस्कार में आपको अपने घर छोड़ के मठ में आना है और उपसंपदा संस्कार में आपको मठ छोड़ के भिक्षा और सन्यासी का रूप धारण करना है, ये उपसंपदा संस्कार हो गई, ठीक है। सेम थिंग यहाँ पे इंग्लिश में लिखा गया है, after receiving twelve years of education as a new discipline, या फिर स्टूडेंट लिख लीजिए, it was a mandatory for the student to leave the monastery to attain the status of a full sanyasi and become a permanent member of Buddhist Sangha. It was a mandatory to perform the Upsampada ceremony in the presence of at least ten students and their teachers. दोस्तों इसके वर्ड्स पे मत जाइए, आप चीज़ों को समझिए। मे भी यहाँ पे कुछ मिस्टेक्स हैं, ग्रामेटिकल मिस्टेक्स हैं, क्योंकि खुद लिखना था तो हो सकता है, ठीक है। तो अब ये हो गई उपसंपदा। खत्म करते हैं इस वीडियो को, बस आपको एक पॉइंट्स और बता के कि इसकी कुछ अन्य भी विधियाँ थी, इन अन्य विशेषताएं थी, जैसे कि बौद्धिक शिक्षा में कौन सी शिक्षण विधि अपनाया गया। तो आप बताइए बौद्धिक शिक्षा में सबसे पहले प्रवचन, प्रश्नोत्तर विधि और भाषण विधि। अभी उम्मीद है ये दोस्तों आपको पता होगा कि भाषण विधि किसे कहते हैं, प्रवचन विधि किसे कहते हैं, प्रश्नोत्तर विधि किसे कहते हैं। तो ये हो गई उनकी ये मुख्य विधियाँ जो इस्तेमाल की जाती थी। और एक और चीज़ इनकी विशेषता ये थी कि गुरु गुरु और शिष्य के संबंध में बड़ा ही, के बीच बड़ा ही घनिष्ठ संबंध रहता था। वो जो शिष्य थे वो गुरु के लिए सर्वत्यागी थे, कुछ भी त्याग कर सकते थे और बड़े ही आज्ञाकारी शिष्य होते थे। और खेल एवं व्यायाम पर जोर दिया जाता था बौद्ध शिक्षा में। और, और उनके वस्त्र जो बहुत साधारण होते थे, गेरुआ होते थे। और, और लास्ट विद्यार्थियों का चयन, विद्यार्थियों के चयन में कुछ विद्यार्थी निषेध थे, मतलब दस ऐसे विद्यार्थी थे जिनको बौद्ध शिक्षा के लिए निषेध माना जाता था, जिसमें पहला है दोस्तों जिसके ऊपर राजद्रोह हो, या फिर दूसरा दोस्तों जो, जो बेईमान हो, या फिर जिसे कोई ऐसी बीमारी हो। तो ये दस ऐसे कारण थे जिससे विद्यार्थियों का चयन नहीं हो सकता था। अब मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, ये अब ये जो मैंने सारी चीज़ें बताई हैं ना, इससे बेहतरीन तरीके से दोस्तों तरीके से दोस्तों मेरे टेलीग्राम के साथियों ने क्या बेहतरीन नोट्स बनाया है, आप उनकी नोट्स देखेंगे ना खुश हो जाएंगे। अब मैं डिस्क्रिप्शन में ये सारे नोट्स में लिंक दूंगा, आप वहां से नोट्स डाउनलोड करिए और बेहतरीन नोट्स बनाया गया है। वीडियो तो बस आपको समझाने के लिए बताया गया था, नोट्स बेहतरीन बना है विद्यार्थियों के द्वारा, टेलीग्राम के साथियों के द्वारा। आप उस नोट्स को प्रेफर करिए, हर एक नोट्स को पढ़िए, लेकिन आपको अपना स्वयं का खुद का नोट्स बनाना है। जो नोट्स विद्यार्थियों ने बनाया है उनको बस देख के चीज़ों को समझना है, वहाँ से शब्दकोश का ज्ञान लेना है, लेकिन आपको स्वयं का अपना नोट्स बनाना है और नोट्स बना के मुझे टेलीग्राम पे भेजिए। ठीक है दोस्तों, आप डिस्क्रिप्शन में एक तीन लिंक दिए होंगे, तीन नोट्स दिए होंगे, आप उसको डाउनलोड करिए और देखिए क्या बेहतरीन वहाँ पे बौद्धकालीन शिक्षा के हर एक बिंदु को टच करके एक शानदार नोट्स बनाया गया है विद्यार्थियों के द्वारा, टेलीग्राम के साथियों के द्वारा। तो प्लीज़ आप उसको जरूर देखिए। बाकी कमेंट में आप मुझे फीडबैक दे सकते हैं कि ये जानकारी आपको कैसी लगी। आप कमेंट में मुझे बता सकते हैं कि बौद्धकालीन शिक्षा के बारे में समझ में आया कि नहीं। आप प्लीज़ कमेंट में बताइए कि अगर एग्जाम में आता है बौद्धकालीन शिक्षा के बारे में तो क्या आप लिख पाएंगे कि नहीं लिख पाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। अगर आपने अभी तक टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया तो प्लीज़ ज्वाइन कीजिए। और special thank you to all the students who made this notes and share to me. Thank you so much to all of you. मिलते हैं अगले वीडियो में, मिलते हैं कमेंट बॉक्स में, मिलते हैं टेलीग्राम चैनल पे। जय हिंद, जय भारत।